दोस्तों, आप लोग अपने YouTube channel पर गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो, जिसकी वजह से आपके वीडियो पर Views नहीं आता है। 100% लोगों में जितने भी youtuber हैं, नए youtuber हैं, वो अपने YouTube channel पर गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हैं, क्योंकि उनको पता ही नहीं कि सही टाइम पर वीडियो अपलोड कब करना चाहिए। आप अपने वाईटी स्टूडियो को ओपन करो और ओपन करने के बाद में ओवरव्यू पे जाओ और ओवरव्यू पे जाने के बाद देखो कि आपके 48 घंटे में मात्र 400, 300, 500 यही Views आ रहे होंगे, क्योंकि आप गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो। अब यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर आप गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो तो उससे कितना बड़ा नुकसान आपको होता है। सबसे पहली बात है कि आपके ब्राउज फीचर से Views आना बंद हो जाएगा गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करने से। आपके जो Views आते हैं डायरेक्ट और अननोन से, उससे Views आना बंद हो जाएगा। नोटिफिकेशन से Views आना बंद हो जाएगा, नोटिफिकेशन यूट्यूब भेजेगा ही नहीं अगर आप गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो। कैसे, आगे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। चैनल पेज से आपका वीडियो पर Views आना बंद हो जाएगा, यूट्यूब सर्च में आपकी वीडियो नहीं जाएगी गलत टाइम पर अगर आप वीडियो अपलोड करते हो, और आपके सजेस्टेड से भी Views आना बंद हो जाएगा क्योंकि यूट्यूब को पता ही नहीं चलेगा, ठीक है, आप गलत टाइम पर अगर आप वीडियो अपलोड करते हो तो। और यूट्यूब अदर फीचर्स से जो Views आते हैं वो भी आपके वीडियो पर Views नहीं आएगा। तो इतना बड़ा नुकसान होता है आपके वीडियो पर गलत टाइम पर वीडियो पे Views अपलोड करने से। यानी कि अगर आप गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो तो इतना ज़्यादा नुकसान होता है और आप कितनी भी अच्छी वीडियो बनाओ आपके Views नहीं आएंगे। आपको पता है कि जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो आप वीडियो अपलोड करने के बाद से ही आपके वीडियो का इंप्रेशंस लोगों के पास में जाने लगता है। अब ये इंप्रेशंस क्या होता है मैं आपको अच्छे तरीके से बताता हूँ अपने वाईटी स्टूडियो में ले जाके। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना वाईटी स्टूडियो ओपन किया हुआ है। अब देखिए जैसे मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, उस वीडियो पर Views अभी देखो कितने आए हैं, इंप्रेशंस कितना गया है, चार लाख चौरानवे हज़ार। और चार लाख चौरानवे हज़ार अगर इंप्रेशंस गया है और यहाँ पर मैं आपको Views दिखाता हूँ तो देखो sixty two percent, sixty two thousand यानी कि करीब करीब बासठ हज़ार के करीब में Views गया हुआ है। और वॉच टाइम मिला हुआ है दो हज़ार पाँच सौ घंटे का वॉच टाइम, सब्सक्राइबर मिले हैं तीन सौ पचपन। और यहाँ पर ऊपर में देख लीजिए क्या लिखा गया है, ध्यान से देखिएगा, ये होता है सही टाइम पर वीडियो अपलोड करने का नतीजा। Views are 2.2 times higher than usual, यानी कि नॉर्मल से दो गुना ज्यादा Views आ रहे हैं इस वीडियो पर। क्या लिखा गया है, more regular viewers are choosing to watch it's helping to increase it reach on YouTube recommendation, यानी कि लोग ज्यादा इस वीडियो को देख रहे हैं और यूट्यूब इसे लोगों के पास में रिकमेंड कर रहा है, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं, जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि गलत टाइम पर अगर आप वीडियो अपलोड करोगे तो आपके नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। तो नोटिफिकेशन तब नहीं जाता जैसे मान लीजिए आप आठ बजे वीडियो अपलोड कर देते हो और आपके जो वीडियो देखने वाले हैं वो मान लीजिए एक बजे देखेंगे, तो जब आप आठ बजे ही वीडियो अपलोड कर दोगे और उसी टाइम पर आपकी वीडियो का ग्रोथ होना चाहिए और उस टाइम पर आपकी ऑडियंस आपकी वीडियो को देखेंगे ही नहीं, तो आपका वीडियो डालने का टाइम ही बेकार हो गया या और आपकी वीडियो वहीं पर रुक जाएगी, ठीक है। होता तब है, हमारी वीडियो वायरल कब होती है, जब हम वीडियो कोई डाले और डालने के बाद से ही हमारे वीडियो पर Views अच्छे खासे आने लगे तो वीडियो का ग्राफ जो है उठने लगता है। अब यहाँ पर जब वीडियो आप अपलोड करोगे, अब जैसे मान लीजिए आपने आठ बजे के करीब में वीडियो अपलोड कर दिया, ठीक है, आठ बजे सुबह, आठ बजे सुबह अपलोड कर दिया। अब अगर आपकी वीडियो का ग्राफ उठ गया, ऊपर उठ गया, तो आपकी वीडियो पर Views अच्छे आएंगे। और मान लीजिए वीडियो अपलोड करने के बाद आपका ग्राफ इस तरह से डाउन हो गया तो आपकी वीडियो डाउन हो जाती है, फिर इस पर धीरे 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 Views आना रुक जाता है और ग्राफ इस तरह से डाउन हो जाता है।
तो ये होता है गलत तरीके से गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करने का नतीजा। अब यूट्यूब यहां पर खुद बताता है कि हमें किस टाइम पर वीडियो अपलोड नहीं करना चाहिए। उसको बताने से पहले यहां पर मैं एक छोटा सा आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल को जरूर से ज्यादा सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे हमेशा आपको यूट्यूब टिप्स से रिलेटेड जानकारी मिलती रहेंगी और आप अपने यूट्यूब चैनल को इससे बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करते रहोगे। जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा आपको टाइम टाइम मिलती रहेंगी और आपका यूट्यूब चैनल सीख सीख करके आप ग्रो कर सकते हो। अब देखिए यहां पर क्या लिखा गया है, this video is performing as usual even through much of your audience is not typically active around this time. ठीक है कि अगर मान लीजिए आप जब वीडियो अपलोड कर रहे हो, जिस टाइम पर अपनी वीडियो को पब्लिश कर रहे हो, उस टाइम पर अगर मान लीजिए आपकी ऑडियंस एक्टिव ही नहीं है तो आपका डालने का फायदा ही क्या है। यहां पर क्या लिखा गया है आप देखिए, टाइपिकली अमाउंट्स ऑफ व्यूज, अगर आप सही टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो तो आपके 12,000 के करीब में व्यूज आते हैं। यहां पर यूट्यूब ने एक ग्राफ शो किया हुआ है। और अगर आप गलत टाइम पर वीडियो अपलोड करते हो तो आपके 4000 पे ही व्यूज आकर के अटक जाते हैं। और यूट्यूब ने यहां पर क्लियरली मेंशन कर दिया है कि वीडियो को कब पब्लिश नहीं करना चाहिए, अपलोड नहीं करना चाहिए। देखिए क्या लिखा गया है, YouTube around the time after this video was publish 9 P M to 9 A M, यानी कि 9 बजे रात से लेकर के, ठीक है, 9 बजे सुबह तक वीडियो अपलोड नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस टाइम पर ऑडियंस एक्टिव नहीं रहती है। और यह चीज आपको अपने वाईटी स्टूडियो में देखने को मिलेगा, ठीक है, कि कब आपको अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड नहीं करना चाहिए। आप देखोगे तो सब कुछ दिखेगा। अपने वाईटी स्टूडियो को जब ओपन करोगे और अपने वीडियो का जो एनालिटिक्स है उस चीज को जब आप समझोगे ना, तो आपको अच्छे तरीके से पता चल जाएगा कि हमारा एनालिटिक्स हमसे कहता क्या है। आप कभी अपने एनालिटिक्स को एनालाइज किए हो कि यार हम जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं, जिस टाइम पर अपलोड कर रहे हैं उस टाइम पर हमारे व्यूज क्यों नहीं आ रहे, हमारे वीडियो पर मात्र 10 20 25 व्यूज आकर के रुक क्यों जा रहे हैं? कभी उस चीज को समझा है? नहीं। जिस दिन समझना स्टार्ट कर दोगे आपके वीडियो पर व्यूज अच्छा तरीके से आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं कि आपको सही टाइम पर वो कौन सा आखिरी टाइम है कि जिस टाइम पर हमें अपने यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करना चाहिए। चलिए मैं आपको अच्छे तरीके से बताता हूं, ध्यान से इसको, इस चीज को समझिएगा, ठीक है। तो देखिए, अगर मान लीजिए आपके चैनल पर जीरो सब्सक्राइबर है, आपके चैनल पर सब्सक्राइबर की संख्या एकदम से कम है, जीरो है। मान लीजिए आपने अपना चैनल स्टार्ट किया और अगर मान लीजिए आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर हैं, ठीक है, 1000 सब्सक्राइबर हैं या 1000 से 5000 के बीच में सब्सक्राइबर हैं, ठीक है, तो आपको वीडियो कब अपलोड करना चाहिए। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, जो चीज बता रहा हूं इस चीज को अगर आप समझ लेते हो तो लाइफ टाइम इस वीडियो को आप याद रखोगे और एक्टिव राहुल को आप याद रखोगे, ठीक है। तो जब आप पहला वीडियो या आप वीडियो अपलोड कर रहे हो रेगुलर, एक महीने में आप ये ट्राई करके देखो, मेरी बातों को आप एक महीना ट्राई करके देखो, आपको रिजल्ट ना मिले ना तो साला यूट्यूब छोड़ दूंगा मैं, ठीक है। सबसे पहले एक काम करो, आप वीडियो बनाओ, जो भी आप वीडियोस बनाते हो एक टाइम डिसाइड कर लो, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको कब कब वीडियो अपलोड करना है, मान लीजिए हफ्ते में कितने दिन, संडे हो गया, मंडे हो गया, तो आपको अपने चैनल पर कब वीडियो अपलोड करना चाहिए। संडे को जैसे मान लीजिए आप वीडियो अपलोड कर रहे हो, सबसे पहले ये सोच लो कि सुबह में हमें करना है या शाम के टाइम पे करना है। रात के टाइम पर न्यू youtuber को कभी भी अपने चैनल पर वीडियो नहीं डालना चाहिए। अब जैसे मान लीजिए संडे को आप करते हो 8 बजे, या 10 बजे सुबह कर देते हो, ठीक है, 10 बजे सुबह कर देते हो, तो मंडे को भी 10 बजे, ट्यूसडे को भी 10 बजे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, हर दिन आपको 10 बजे ही वीडियो अपलोड करना है। और मान लीजिए आप पर डे वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहे हो तो कैसे अपलोड करना चाहिए? आप टाइमिंग रखो 10 ही बजे, आप अपना टाइमिंग चूज कर लो कोई एक बजे कि हमें 10 एम पे करना है, ठीक है, हमें 1 पी एम पे करना है या हमें 4 पी एम पे करना है, ठीक है, कब करना है आप कोई एक टाइम डिसाइड कर लो। और मान लो आप पर डे वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे हो तो आप संडे एक दिन रख लो, ठीक है, ट्यूसडे एक दिन रख लो, ठीक है, इसके बाद थर्सडे एक दिन रख लो, ठीक है, ये 3 दिन हो गए आपके। अब तीनों दिन में आप 10 बजे ही वीडियो पब्लिश करो, ठीक है, 10 बजे एक टाइम हो गया जिस टाइम पर आपको वीडियो पब्लिश करना चाहिए। अब उससे होगा क्या कि जैसे मान लीजिए आज एक दिन आपने 10 बजे वीडियो पब्लिश किया, दूसरे दिन भी आपने 10 बजे वीडियो पब्लिश किया, अब तीसरे दिन भी आपने 10 बजे वीडियो पब्लिश किया, तो जो भी आपके मान लीजिए 10 भी व्यूअर हैं वो आपकी वीडियो को मान लीजिए 10 बजे देखे, फिर दूसरे दिन 10 बजे वीडियो पे चला गया, फिर तीसरे दिन 10 बजे चला गया, तो उनको ये मालूम हो जाएगा कि यार इस चैनल से जो वीडियो है वो 10 बजे ही आती है, नोटिफिकेशन आएगा फटाक से देख करके वो निकल जाएंगे। और आप जब मन करता है तब मन वीडियो अपलोड कर दोगे तो आपकी ऑडियंस बिगड़ जाएंगी, आपके सब्सक्राइबर को ये ख्याल नहीं रहे कि यार इनकी वीडियो कब आती है कब नहीं आती है। तो एक परफेक्ट टाइमिंग होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। एक महीना आप ये ट्राई करके देखो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब यहां पर मैं आपको सबसे अच्छा टाइमिंग बताता हूं, सबसे बेस्ट टाइमिंग क्या होता है आपको अपने वीडियो को अपलोड करने का, आपको अपने वीडियो का पब्लिश करने का। तो आप एक सबसे अच्छा टाइमिंग है वो है शाम के 5 बजे, ठीक है, 5 पीएम का जो टाइमिंग होता है वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि इस टाइम पर ऑफिस से भी कई सारे लोग आ जाते हैं, ठीक है, स्कूल की छुट्टी भी हो जाती है, ठीक है, सब कुछ काम करके लोग आराम से ये टाइम फ्री होता है, लड़के लोग खेलने भी जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी वीडियो जब अपलोड करोगे ना, तो मान लीजिए 5 मिनट की वीडियो है तो 5 मिनट की वीडियो को देख करके फटाक से वो हट जाएंगे, ठीक है। तो ये टाइमिंग सबसे ज्यादा बेस्ट होता है। एक बार इस टाइमिंग को आप अपना करके देख लो, आपको रिजल्ट अच्छा ना मिले तो फिर बोलना आकर के वीडियो पे कमेंट करना कि हाँ राहुल सर आपने गलत टाइमिंग बताया था। आप सबसे पहले टाइम के पाबंद बनिए, जब मन करे तब वीडियो आप अपलोड मत करिए। सबसे पहले आप टाइम के पाबंद बनिए, और अगर आप टाइम के पाबंद बन जाते हो, आप कोई भी अपना एक टाइम पकड़ लीजिए और उसी टाइम पर वीडियो अपलोड करिए। एक महीने तक आप अपलोड करिए, देखिए उसका रिजल्ट आपको बहुत अच्छे तरीके से मिल जाएगा, ठीक है। तो मुझे बस यही बताना था कि आपको अपने वीडियो को सही टाइम पर अपलोड कब करना चाहिए। अगर आप जब मन तब अपलोड कर देते हो तो वो नहीं सही है। यूट्यूब को भी तो पता चलेगा। जैसे मान लीजिए आप वीडियो अपलोड कर रहे हो, यहां पर कहां गया, एक चीज मैं आपको दिखाता हूं, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। जब आप वीडियो रेगुलर एक टाइम पर आप अपलोड करोगे, मान लीजिए रोज आप 5 बजे अपलोड कर रहे हो वीडियो को 5 पीएम पर, ठीक है, एक दिन अपलोड किया, दो दिन अपलोड किया, तीन दिन अपलोड किया, यूट्यूब को भी पता चलने लगे कि भाई इस चैनल की वीडियो जो है इसी टाइम पर आती है, इसका इंप्रेशन ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास में भेजो।
समझ में आया मेरी बात को? उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ समझ में आया होगा और इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा कि अपने चैनल पर वीडियो को सही तरीके से सही टाइम पर कब अपलोड करना चाहिए। अगर इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर कोई भी डाउट आपके मन में है, कोई भी सवाल है, नीचे कॉमेंट करो। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, ठीक है, फेसबुक पेज पर फॉलो कर लो, व्हाट्सएप चैनल पर फॉलो कर लो, कहीं पर भी आप मुझसे कुछ भी पूछोगे आपको जवाब इंस्टेंट मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।